हे गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Comfy Cars में। और आज हम बात करने वाले हैं सात upcoming cars के बारे में जो कि कुछ ही महीनों के अंदर भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है Hyundai Santa Fe। ये Hyundai की तरफ से आने वाली एक प्रीमियम फाइव सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 12 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार की जो लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे ये पता लगता है कि अंदर आपको जो स्पेस और कंफर्ट है वो अच्छा खासा मिल जाता है। कार के जो इलेक्ट्रिकल्स, उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है टू लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर हो जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इस कार में ट्रैवल कर लोगे। बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स आपको यहाँ पर मिल जाती है। लेग रूम और जो हेड रूम है वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार मिल जाता है। तो किसी भी तरह का दिक्कत आपको कंफर्ट को लेकर नहीं आएगा। कार के फीचर्स की बात करें तो आपको 360 degree camera, blind spot, dual zone climate control, TFT driver display, heads up display, ventilated seats और पैनोरामिक सनरूफ आपको इस कार में मिल जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो दिसंबर 2023 तक ये कार भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है टोयोटा कोरोला क्रॉस। ये जो कार है ये आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। फाइव सीटर एसयूवी के अंदर ये कार आती है जिसको डीएनजीए प्लेटफॉर्म पर बनाया गया है। ये जो प्लेटफॉर्म है काफ़ी मजबूत और ड्यूरेबल है। कार की प्राइसिंग चालू होगी 10 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, बहुत ही गजब का लुक्स आपको ये कार ऑफर कर देती है और जो इलेक्ट्रिकल्स है वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी के मिल जाते हैं। टोयोटा किसी भी चीज़ को लेकर कंजूसी नहीं करता है, आपको बेस्ट ही मटेरियल इस कार में मिल जाने वाले हैं। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलेगा 1.8 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 138 bhp की पावर और 172 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलेगा जो कि है सीवीटी ऑटोमेटिक। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे। बहुत ही कंफर्टेबल सीट्स आपको यहाँ पर मिल जाती है। 8 inch infotainment system, steering mounted controls, dual zone climate control, safety के लिए six airbags, ABS, EBD, blind spot monitoring, engine start stop button और कार में आपको मून रूफ भी ऑफर करवा दिया जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो नवंबर 2023 तक ये कार भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। नंबर थ्री पर आती है होंडा डब्ल्यू आर वी। ये एक कॉम्पैक्ट फाइव सीटर एसयूवी है, तो जिनकी फैमिली छोटी और जिनका बजट कम है उनके लिए ये कार परफेक्ट रहेगी। 10 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 15 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। कार में जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी के मिल जाते हैं। मतलब जो पुरानी डब्ल्यू आर वी चलती थी उससे काफ़ी मच इंप्रूव्ड आपको आने वाली डब्ल्यू आर वी मिल जाने वाली है। अमेज के प्लेटफॉर्म पर इस कार को बनाया जाएगा। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलेगा 1.2 लीटर का आईवीटेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 100 bhp की पावर और 125 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर कर दिया जाने वाला है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। अच्छा खासा लेग रूम और हेड रूम आपको इसमें ऑफर करवा दिया जाता है। Seven inch infotainment system, auto AC, wireless charging, drive modes भी आपको यहाँ पर मिलते हैं। पैनोरामिक सनरूफ आपको यहाँ पर दिया जाएगा और हो सकता है आपको नॉर्मल सनरूफ भी दिया जा सकता है। सेफ्टी के लिए six airbags, A B S, E B D, lane changing assist. तो देखा जाए तो प्राइस के हिसाब से बहुत ही गजब के फीचर्स यहाँ पर होंडा कंपनी अपनी डब्ल्यू आर वी में लेकर आने वाली है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 तक ये कार भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर फोर पर आती है टोयोटा रश। ये टोयोटा की तरफ से आने वाली एक सेवन सीटर एसयूवी है, तो जिनकी फैमिली बड़ी है उनके लिए ये कार बहुत ही शानदार होने वाली है। 10 लाख रुपए से ये गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 18 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो डिसेंट सा ही है और डिसेंट सही लुक्स में ये कार देखने में काफ़ी बढ़िया लगती है और उसमें जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी यहाँ पर आपको प्राइस के हिसाब से बहुत ही गजब के मिल जाते हैं। तो विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत आपको इनमें नहीं आने वाली है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको मिलेगा एक ही इंजन जो कि है 1.4 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑफर करवा दिया जाएगा। बाकी हो सकता है कि आपको इसमें पेट्रोल इंजन भी देखने को मिल जाए। बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर से, तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। थर्ड रो में भी आपको बढ़िया स्पेस मिल जाती है और जो सेकंड रो है उसमें भी आपको बढ़िया लेग रूम और हेड रूम ऑफर करवा दिया जाता है। कार के और कुछ फीचर्स की बात करें तो आपको मिलेगा ten inch infotainment system, wireless charging, dual zone climate control. Car में आपको ड्राइव मोड्स भी मिल जाएंगे, एनालॉग और डिजिटल का इंस्ट्रूमेंट कंसोल आपको यहाँ पर दिया जाएगा। तो ओवरऑल प्राइस के हिसाब से आपको ठीक ठाक फीचर्स और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर एंड या फिर जनवरी 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी। नंबर फाइव पर आती है निसान एक्सट्रेल। ये भी एक फाइव सीटर प्रीमियम एसयूवी है जो कि यहाँ पर आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। 12 लाख रुपए से गाड़ी चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 19 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। यहाँ पर जो कर्ट्स एंड क्रीज लाइन्स है वो कार को ओवरऑल बहुत ही स्पोर्टी और मस्कुलर लुक देने में हेल्प करती है। और जो लाइटिंग का सेटअप है, मतलब जो इलेक्ट्रिकल्स की क्वालिटी है, जो विजिबिलिटी, जो फंक्शनिंग है, वो भी यहाँ पर आपको टॉप नॉच क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है टू लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 145 bhp की पावर और 170 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। और इसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलने वाला है जो कि है सिक्स स्पीड का ऑटोमेटिक।
कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे और जब आप इसकी सीट पर बैठोगे तो आपको एकदम राजा वाली फील आने वाली है। 12 inch TFT driver display यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा। Heated steering wheel with paddle shifters, heads up display, ambient lighting, panoramic sunroof, electronically adjustable driver और को ड्राइवर सीट, ऐसे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। और जो सेफ्टी फीचर्स हैं वो भी यहाँ पर आपको बहुत ही शानदार ऑफर कर दिए जाएंगे। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली। नंबर सिक्स पर आती है होंडा ब्रीज। जब आप इस कार के बारे में पूरी जानकारी ले लोगे, जब आप इसके लुक्स को देखोगे, इसके फीचर्स को देखोगे और जब आप प्राइस सुनोगे तो आप भी यही बोलोगे कि ये कार जैसे ही आएगी मैं तो इसको बाय करने वाला हूँ। तो ये जो कार है ये 12 लाख रुपए से चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 20 लाख रुपए के अंदर मिल जाएगा। जो कार का लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी है, जो फंक्शनिंग है वो भी यहाँ पर आपको ऑसम क्वालिटी की मिल जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 193 bhp की पावर और 243 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और इसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलने वाला है जो कि है CVT automatic. All wheel drive में आपको ये वाली कार देखने को मिल जाती है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप पाँच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। Auto AC, large infotainment system आपको यहाँ पर मिलता है जिसमें आपको एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी मिल जाती है। Wireless charging, TFT driver display, dual zone climate control, Honda connected technology, 12 speakers, safety के लिए ADAS system, cruise control, lane changing assist, blind spot monitoring, ऐसे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाते हैं। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो जनवरी 2024 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है Hyundai Palisade। ये जो कार है ये सेवन सीटर और एट सीटर कॉन्फ़िगरेशन में आती है और ये जो कार है ये इतनी लग्जरी और प्रीमियम है ना कि जब आप इसके फीचर सुनोगे और जब आप इसकी प्राइस सुनोगे तो आप बोलोगे कि फॉर्च्यूनर तो इसके सामने कचरा है। 25 लाख रुपीस से ये कार चालू होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 35 लाख रुपीज़ के अंदर में मिल जाएगा। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही खूबसूरत है और जो उसकी लेंथ है वो भी अच्छी खासी लंबी है, जिससे ये पता लगता है कि इंटीरियर में जो आपको स्पेस और कंफर्टेबिलिटी है वो काफ़ी अच्छी ऑफर कर दी जाती है। कार के इंजन की बात करें तो कार में आपको एक ही इंजन मिलेगा जो कि है टू लीटर का टर्बो पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको एक ही ट्रांसमिशन मिलने वाला है जो कि है टेन स्पीड का ऑटोमेटिक। और जो कार के इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो वर्किंग, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर बहुत ही शानदार है, किसी भी तरह की कंजूसी नहीं की गई है। टॉप नॉच क्वालिटी का मटीरियल आपको इस कार में मिलता है। कार के इंटीरियर से बात करें तो आप सात लोग या फिर आठ लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। 10.25 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा, फिर आपको मिलेगा 10.25 इंच का LCD instrument console, blind spot, heads up display, 360 degree camera, air purifier, dual zone climate control, auto AC, drive modes with wireless charging, ADAS system भी आपको यहाँ पर मिलेगा, सनरूफ भी दिया जाएगा। तो बहुत सारे फीचर्स आपको इस कार में मिल जाएंगे। मैं बता बता के थक जाऊंगा, लेकिन इस कार के फीचर्स तो यहाँ पर ख़त्म नहीं होंगे। अब अगर बात कर लेते हैं ये कार कब तक भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी, तो दिसंबर 2023 तक ये कार कंफर्म भारतीय बाज़ार में लॉन्च हो जाएगी। बाकी दोस्तों, आप कमेंट करके बताओ कि आपको इन सात कार्स में से कौन सी कार सबसे ज़्यादा पसंद आई है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.